अरब कबर भोपाल से है जहां चेन स्नैचिंग की वारदाद का 12 घंटो में पुलिस ने परदाफास कर दिया है क्राइम ब्रांच ने दो लुटेरों को इस मामले में गिरफदार कर लिया है आपको बताने की कोहे फिजा थाना चेतर में लुटेरों ने चेन स्नैचिंग की थी जहां मंदिर दर्शन करने जा रही महिला की चेन लूट कर बदमास फरार हो गए थे लूट में इस्थेमाल की जाने वाले स्कूटी और सुनी की चेन पुलिस ने बरामत कर लिया है भुपाल में एक चेन स्नैचिंग की घटना को जो है आसेश, साप और सलनी दो आरूपियों ने घटित किया था तक परता से हमने बारा घंटे के अंदर ही जो है इस चेन लूट का खुलासा किया है एक विक्ति को हमने लोकली जो है भुपाल से पकड़ा दूसरे जो है जी आई पी की मदद से जो है पकड़ा है दोनों कोहे फिजा की घटना के लूट में लगभग जो है लगभग एक लाग असी हजार की जो सोने की जीन थे उसको नुने सुदा एक्टिवा से चप्ता था तद्काल उसके बाद जो है सन्नी जो की बाहर का रहने वाला है वो तद्काल दिल्ली लेकर के निकलने का प्रयास मिला और असीर साह को बाद में हमने फोटेज का अधार पर पकड़ा था सन्नी के खिलाफ लगभग आठ अपराद हैं सब एक कोहे फिजा में हैं और बाकी सब दिल्ली के एरिया में हैं 326, 353, 302, 323, 392 के अपराद पहले भी जो है से खिलाफ जो है हुए है दर्ज और अशेर साह किराफ पिछले साल कोहे फिजा में कोलिस वाले के उपर तरवार स 307 और इस बार जो हमने 392 के पर कायम करना समशित करवाया है इसमें पूरी टीम को जो है प्रोस्क्रिट करने ही कि तो आधिकालिया द्वारा बताएगे